अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, आइए आज हम देखते हैं सोलहवां दिन मज़मून है हमारा उर्दू। तो महारत तसव्वुरात में तसव्वुर सुनना, खेल सरगोशी का। राजा कहता है आज हम ये खेल खेलने जा रहे हैं, तो आओ मालूम करें पहले क्या करना है। प्यारे बच्चों, सभी बच्चे ग्रुप बनाकर एक जगह पर बैठ जाएंगे। अब हमें पहला अमल जो करना है वो वालिदैन, क्योंकि प्यारे बच्चों आप घर में हैं इसलिए वालिदैन आपके कान में एक जुमला कहेंगे। अब वही जुमला तालिब इल्म यानी आपको दूसरे बच्चे के कान में कहना है, दूसरा बच्चा तीसरे तालिब इल्म के कान में कहेगा, तीसरा चौथे के, इस तरह आखिरी तालिब इल्म तक सरगोशी को पहुंचाए। आखिर में देखेंगे कि क्या सरगोशी का जुमला मनवान आखिरी तालिब इल्म तक पहुंचा। जो जुमला हमने शुरुआत में कहे थे कि आखिर तक वही जुमला पहुंचा गए या उसमें कुछ तब्दीली हुई है। सरगर्मी से मुतालिक सरगोशी के जुमलों को सुनाइए। तो देखिए अब जो खेल हम खेलने वाले हैं, सबसे पहले एक जुमला वालिदैन या असातिज़ा बच्चे के कान में कहेंगे, वो बच्चा उसके बाजू वाले बच्चे के कान में कहेगा। इस तरह से एक चेन की तरह हमको वो जुमला एक दूसरे को कान में यानी सरगोशी करके बताना है। अब देखिए, आओ अहलियत पैदा करें। सरगोशी के लिए जुमला यानी जुमले बनाना है आपको। शराफत की शादी में शक्कर का शरबत, इस तरह के जुमले बनाना है। देखिए आपको, शराफत की शादी में शक्कर का शरबत। दूसरा जुमला इस तरह है, अब्बा आए बाजार से आम जाम अंगूर संतरे देखे, बाजार से जाम लाए। तीसरा है, कच्चा पापड़ पक्का पापड़। चौथा है, पीतल के पतीले में पपीता पीला पीला। और पांचवा है, चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी चौक में चांदी के चमचे से चटनी चटाई। तो प्यारे बच्चों, है ना मज़ेदार। आइए आगे देखते हैं। राजा कहता है, किसकी तस्वीर है प्यारे बच्चों ये? राजा की। असातिज़ा वालिदैन इस दिलचस्प सरगर्मी से मुतालिक गुफ्तगू करते हैं। मुअल्लिम तुलबा को खेल खेल में इस सरगर्मी को अंजाम दे, साथ ही खेल के उसूल भी तलबा को बताएं। राजा कहता है, इस खेल को शुरू करने से कबल तुलबा को हिदायत देकर एक दायरा बनाने कहेंगे और एक के बाद एक हिदायत देंगे, तलबा सुनकर अमल करेंगे। राजा कहता है, एक कतार में सब लग जाओ। राजा कहता है, भागो मत रुको। राजा कहता है, जोर से बोलो। राजा कहता है, हाथ धो लो। राजा कहता है, लौट कर जल्दी आओ। राजा कहता है, पानी पीकर जल्दी आओ।
आओ मश्क करें। सुनो और अमल करो। सर पर हाथ रखो, एक पाँव पर खड़े हो जाओ, अपनी जगह पर कूदो, पीछे मुड़कर देखो, एक हाथ ऊपर लो, अपने कान पकड़ो। आओ तखय्युलाती बने। राजा कहता है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, आम के आम गुठलियों के दाम, जिसकी लाठी उसकी भैंस, चोर की दारी में तिनका, चिराग तले अंधेरा, खुदा की लाठी में आवाज़ नहीं। तो चलिए अजीज़ तलबा तलबात, मिलते हैं हम अगले दिन।